अस्सलाम वालेकुम। आज के वीडियो में देखिए मशीन काफ़ी आवाज़ कर रही है, तो हम इस पे वीडियो बनाने वाले हैं। ठीक है, ये यानी काफ़ी दिन से रुका हुआ था ये मशीन, मतलब इस्तेमाल नहीं हो रही थी। तो ये, ये आवाज़ कैसे ख़त्म करेंगे आज के वीडियो में ये दिखाएंगे। ठीक है, तो हम पहले इसको पलट करके देख लेते हैं आवाज़ आ कहाँ से रही है। तो ये देखिए इसमें इसमें थोड़ा लूजिंग है, ये सही है, ये हल्का लूजिंग है, ये चल जाएगी। इसमें ज़्यादा लूजिंग है। ठीक है, तो हम सबसे पहले शटल को खोलेंगे, फिर इसके बाद इसका setting करेंगे। शटल खोल करके हम पहले सिलाई मारकर मशीन चलाकर देखेंगे कि कुछ आवाज़ कम हुई कि नहीं, क्योंकि ये काफ़ी दिन से रखा था, इसका सर्विसिंग भी हो जाएगी, इसका साफ़ सफाई भी अच्छा से कर लेंगे। इसका धूल मिट्टी यहाँ पे जितना भी जमा हुआ रहता है इसको अच्छा से साफ़ कर लेंगे। आवाज़ हल्का हल्का अभी भी आ रही है, यानी शटल में काफ़ी गंदा है। इसको फिरा कर देख लेंगे तो ये अटक रही है, तो हम इस शटल को बाद में सही करेंगे। ये प्लेट को भी निकाल लेंगे। इसमें जितना भी धूल मिट्टी है इसको भी हम अच्छा से साफ़ कर लेंगे। ये देखिए हमने इसका धूल मिट्टी अच्छे से साफ़ कर लिया है। सबसे पहले इसका लूजिंग को हम टाइट करेंगे।
तो हम ये वाली बोल्ट को खोलेंगे। तो ये छोटा वाला है, इसको ड्राइवर से हम इसको खोलेंगे। ये खुल गई है। अब ये ढीला हो गई है। अब इसको हम अंदर मुड़ इसको इसको और ढीला कर लेंगे। ठीक है, ये अपनी जगह पे जाम पड़ गया है। इसको हम इतना बाहर कर लिए ताकि ये फ्री हो जाए। अब इसको दबा के रखेंगे, थोड़ा ऑयल डाल देंगे, इसमें ऑयल डाल देंगे ताकि ये आसानी से अंदर चला जाए। इसको दबा के रखेंगे और इसको अंदर डालेंगे। इस तरह पकड़ करके देख लेंगे, अभी भी है, ये बिल्कुल अब सेट गई है। अब इसको हम टाइट कर लेंगे। अभी अंदर तक टाइट नहीं होगी तो अभी छोटा वाली पेचकस से हम इसको टाइट करेंगे। अभी ये टाइट हो गई है, अभी आवाज़ बंद हो गई है। यहाँ से आवाज़ आ रही है, इधर से आवाज़ नहीं आ रही है। तो हम इसको अच्छा से टाइट कर लेंगे। ये पॉइंट चेक कर लेंगे कि इसमें धार तो नहीं ना है। तो इसमें धार नहीं है क्योंकि ये शटल में बीच में लग कर शटल को फिराती है।
ठीक है। अब अब इसका लूजिंग टाइट करेंगे, हम इसको पकड़ लेते हैं। अब इसमें का देखते हैं तो ये हल्का है, ये चल जाएगी, ये इसको टाइट करना पड़ेगा। तो इसके लिए हमको ये वाले बोल्ट को खोलना पड़ेगा और यहाँ पे जो इसको जाम करके रखता है, इतना बड़ा रड रहती है, हम इसको यहाँ से ठोकेंगे। अब देख लेंगे इसको फिर आकर, अभी भी हल्का, तो हम इसको अब इस तरह पकड़ लेंगे। अभी आवाज़ नहीं कर रही है, अब इसको हम टाइट कर लेंगे। अब ये टाइट हो गई, अब ये बिल्कुल टाइट हो गई। तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे अभी हल्का लूजिंग रह गई, अब थोड़ा सा मार दिया हूँ तो ये थोड़ा सा हम इसको टाइट कर लेंगे, अच्छा से टाइट कर लेंगे। ठीक है। अब इसमें हम तेल डाल लेते हैं। तेल डालने के बाद चेक करते हैं कि आवाज़ ख़त्म हुई कि नहीं। ये देखिए, अब आवाज़ आवाज़ जो थी वो ख़त्म हो गई है।
Cut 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 करके आवाज़ आ रही थी, अभी आवाज़ ख़त्म हो गई है। अब क्या करेंगे, शटल को भी हम, इसके अंदर भी धूल मिट्टी है उसको भी खोल लेंगे। या काफ़ी दिन से अगर तेल नहीं डालते तो आवाज़ आने लगती है, या काफ़ी दिन से अगर मशीन को छोड़ दिए, इस्तेमाल नहीं किए, तभी भी आवाज़ आती है। तो ये छोटी मशीन में या बड़ी मशीन रहे, दोनों में यही ख़राबी होती है। बड़ी मशीन तो ऐसा है कि अगर इस्तेमाल करना छोड़ दी तो बिल्कुल जाम हो जाती है। इसका जो खांचा है, खांचा को अच्छा से साफ़ कर लेंगे कि एक धूल का धूल का मिट्टी ज़रा भी ना रहे, और इसमें ऑयल डाल लेंगे ताकि ये इसमें शटल का जो गोल चक्री रहे अच्छा से पिसले। अब इसको फिरा कर देखेंगे, अभी रुक नहीं रही है। इससे पहले मैं फिराया था तो रुक रही थी, तो इसका जो भी कचरा था मैंने साफ़ कर लिया है। अभी टाइट हो गई, अब इसको अपने जगह पे लगा देंगे। दोनों का हॉल का सेंटर देख लेंगे और बोल्ट को हम टाइट कर लेंगे। फुल टाइट करने से पहले एक बार इस पर ठोक लेंगे कि थोड़ा भी अगर setting सही नहीं होगी तो वो अप, अपनी जगह पे सेट हो जाएगी। अब ये ऊपर का खांचा में हम ऑयल डाल देंगे।
अब इसका प्लेट लगा लेंगे। अब चला कर देख लेते हैं। अभी आवाज़ ख़त्म हो गई है। ये जो ऊपर नीचे हो रही है नंबर का रड, इसको हम अच्छा से टाइट कर लेंगे। choti machine में यही खराबी है कि अगर ये कट गया तो ये क्या है, अपनी जगह पे रुकती नहीं है। टाइट भी करे तो फिसल जा रही है। उसके लिए एक वॉश का ज़रूरत रहती है। हम किसी दूसरे वीडियो में बताएंगे इसका setting करना। तो ये आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही है अब। तो कभी भी आपका मशीन इस तरह आवाज़ करे तो इस तरह करके नीचे का बोल्ट को देख लीजिए। इस तरह मैं अभी इसको टाइट किया हूँ, इसमें लूजिंग थी, अभी लूजिंग ख़त्म हो गई है। इसके अंदर हल्का लूजिंग है अभी, ज़्यादा मैं इसको टाइट नहीं किया हूँ, अभी भी है हल्का। ठीक है, चाहे तो इसको पूरा फुल टाइट कर दे कर सकते हैं, लेकिन हम फुल टाइट नहीं किया हूँ क्योंकि हल्का थोड़ा रहना चाहिए। इसके अंदर भी थोड़ा रहना चाहिए हल्का, और ज़्यादा रहे तो आवाज़ करेगी। इस तरह करके आप पार्ट चेक कर सकते हैं, कोई कोई भी पार्ट में आवाज़ तो नहीं ना आ रही है। ठीक है, हल्का हाथ के इशारे से हल्का रहना चाहिए जिससे मशीन फ्री चले। अगर बिल्कुल टाइट कर देंगे तो जाम, मशीन जाम हो जाएगी। तो ये हमारा वीडियो कंप्लीट हो गया। वीडियो अच्छी है लाइक करें, कोई भी सवाल कमेंट करें, चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करें।